नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बहस गरम है। और आज जिस बात पर बहस गरम है वो है दिग्विजय सिंह। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते बनते दिग्विजय सिंह रह गए। आज सुबह तक उनका नाम सबसे आगे था और वो नामांकन भरने भी जा रहे थे, लेकिन गुरुवार की रात से शुक्रवार की सुबह तक ऐसा कुछ घटा कि दिग्विजय सिंह ने खुद ही मैदान छोड़ दिया। अब मैदान क्यों छोड़ा और मैदान छोड़ा है तो फिर बहस गर्म भी होगी और चर्चा भी आगे बढ़ेगी। जरा देखिए इस खास खबर को।
मैं से वरिष्ठतम और सम्मानजनक नेता है। मैं कभी भी आपके खिलाफ चुनाव लड़ने की बात सोच भी नहीं सकता।
जहां दिग्विजय सिंह हो वहां ट्विस्ट ना हो, ऐसा भला कैसे हो सकता है। और दिग्गी राजा एक बार फिर सियासत में बड़े ट्विस्ट की वजह बने। ashok gehlot के इनकार के बाद दिग्विजय सिंह का कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनना लगभग तय था। उन्होंने नामांकन फॉर्म भी ले लिया था और शुक्रवार को भरने भी जा रहे थे, लेकिन गुरुवार की रात अचानक मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम आया और शुक्रवार सुबह तक पूरी कहानी बदल गई। दिग्विजय सिंह ने खुद मीडिया के सामने आकर अपने चुनाव न लड़ने की घोषणा की।
खड़गे जी मेरे नेता हैं, मेरे से सीनियर हैं। कल मैं उनके घर गया था, उनसे मैंने पूछा था कि आप अगर लड़ फॉर्म भर रहे हो तो मैं नहीं भरूंगा। उनका कहना था कि मेरा इरादा अभी नहीं है। उसके बाद प्रेस के माध्यम से मुझे मालूम पड़ा कि वो उम्मीदवार हैं, तो मैं आज सुबह उनके पास मिलने गया और उनसे मैंने कहा कि आप अगर फॉर्म भर रहे हैं तो मैं पूरे तरीके से आपके साथ हूं। आप एक वरिष्ठ नेता हैं और हमारे कांग्रेस पार्टी के सबसे मैं से वरिष्ठतम और सम्मानजनक नेता हैं। मैं कभी भी आपके खिलाफ चुनाव लड़ने की बात सोच भी नहीं सकता।
इधर दिग्विजय सिंह के मैदान से हटने की दो वजह मानी जा रही हैं। पहली, कांग्रेस आलाकमान को मिला वो फीडबैक जिसमें दिग्विजय सिंह की वजह से पार्टी को नुकसान होने की आशंका जताई गई थी। दूसरी वजह जो मानी जा रही है, बीजेपी के लिए वो हमेशा एक सॉफ्ट टारगेट रहे हैं। उनकी एंटी हिंदू की छवि के जरिए बीजेपी को ध्रुवीकरण करने में मदद मिलती। वजह जो भी रही हो, लेकिन एमपी की सियासत में दिग्गी राजा के अध्यक्ष बनने की संभावनाओं के बाद जो खलबली मची थी वो अब भी बाकी है। हालांकि बीजेपी इस पूरे एपिसोड का पूरा मजा ले रही है और दिग्विजय और कमलनाथ की केमिस्ट्री पर भी तंज कस रही है।
अब वो एक प्रदेश के अध्यक्ष और उनका सो कॉल्ड छोटा भाई राष्ट्रीय अध्यक्ष, संभव है क्या?
वो होने ही नहीं देंगे। वो चाल इतने सारे प्रदेशों में एक प्रदेश की, और वो राष्ट्र का अध्यक्ष, इसलिए वो कभी digvijay singh जी को नहीं बनने देंगे। और आप परिणाम देखना, वो नहीं बनने देंगे। और इसलिए कमलनाथ जी का कोई भी विधायक आपने देखा होगा जो कल विधायक गए हैं फार्म पर दस्तखत करने, कमलनाथ जी के गुट का कोई विधायक नहीं गया।
दिग्विजय सिंह वो शख्सियत हैं जिनसे सियासी तौर पर आप प्यार कर सकते हैं या नफरत कर सकते हैं, लेकिन किसी भी कीमत पर आप उन्हें नजरअंदाज नहीं कर सकते। जाहिर है अगर वो अध्यक्ष बनते तो 2023 के विधानसभा चुनाव में भी दिलचस्प समीकरण देखने को मिलते, जो शायद अब नहीं मिलेंगे। Bureau report, Bansal news.
चलिए, वो अध्यक्ष बनते तो दिलचस्प समीकरण देखने को मिलते, लेकिन नहीं बने तो फिर समीकरण कौन से बिगड़ गए और कौन से बन गए? आज यही तो है, इसीलिए तो बहस गर्म होने वाली है। मेरे साथ दो मेहमान जुड़ रहे हैं, दुर्गेश केसवानी जी है, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता। दुर्गेश जी आपका बहुत स्वागत है। अवनीश बुंदेला जी है, कांग्रेस के प्रवक्ता।
नमस्कार।
अवनीश जी आपका स्वागत है। कहाँ बिगड़ गए समीकरण अवनीश जी?
किस तरह के समीकरण? देखिए मनोज जी, आपने देखा होगा, मैं समझता हूं कि आप एक बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका एक बहुत लंबा अनुभव है, हम भी आपसे सीखते हैं मनोज जी। आपने अगर देखा होगा कांग्रेस पार्टी सदैव ही जो समाज के अंतिम छोर पर जो एक कमज़ोर व्यक्ति बैठा रहता है, चाहे वो दलित समुदाय से आता हो, किसी भी समाज से आता हो, कांग्रेस पार्टी सदैव उसके साथ रही है। आज बात जब आ रही मल्लिकार्जुन खड़गे की, तो हम ये मानते हैं कि दलित समुदाय से आते हैं, एक बहुत बड़ा चेहरा दलित समुदाय का, और कई सारे पदों पर रहे हैं, 8-9 बार विधायक भी रहे हैं। तो जब उनका नाम आया, और देखिए मनोज जी एक बात बताऊं, ये चुनाव का आज साबित हो रहा है कि जो भाजपा वाले निरंतर राजनीति करते थे कि गांधी परिवार, गांधी परिवार, गांधी परिवार सही अध्यक्ष बनेगा, आज क्या हुआ? क्या ये पार्टी में स्वस्थ लोकतंत्र का जीता जागता उदाहरण नहीं है कि जो व्यक्ति एक दिन पहले तक उसका नाम चल रहा था, कुछ घंटों में उसका नाम बदल जाता है? तो इससे साबित होता है कि ये लोकतंत्र है साहब, कि यहाँ कहीं भी अध्यक्ष बनने के लिए कहीं किसी में लड़ाई नहीं है, ना ही किसी को लालच है। आप देखें, शशि थरूर जी लड़ना चाहते थे, वो लड़ रहे हैं, एन के त्रिपाठी जी लड़ना चाहते थे, कोई वो लड़ रहे हैं, मल्लिकार्जुन, अब ये मल्लिकार्जुन खड़गे और आदरणीय digvijay singh जी के आपस का ये जो एक रिलेशन कहें या संबंध का, digvijay singh जी ने क्या कहा कि मैं कभी भी मल्लिकार्जुन खड़गे के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ सकता क्योंकि मैं उनको अपना नेता मानता हूं, मैं वो मुझसे वरिष्ठ हैं।
जी। हम्म।
और सबसे बड़ी बात उन्होंने कहा, मैं जिन दो ताकतों के खिलाफ सबसे ज़्यादा अपने राजनीतिक जीवन में लड़ता हूं, एक तो वो ताकतें जो समाज में धर्म के खिलाफ जहर घोलने का काम करती हों, और एक वो ताकतें जो कि सदैव दलित एवं कमजोर वर्ग को दबाने का प्रयास। और जब अगर एक दलित वर्ग का व्यक्ति अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनता है कांग्रेस पार्टी का, तो ये तो गौरव की बात है।
अवनीश जी, लेकिन जब फॉर्म लेने जा रहे थे दिग्विजय सिंह जी, जब फॉर्म लिया, जिसकी तस्वीरें भी आप देख हाँ, जब वो, तो उससे पहले मुलाकात हो जाती खड़गे साहब से तो शायद ये जी जी।
जी दस फॉर्म लिए, दस फॉर्म लिए। देखिए, मैंने, मैंने मनोज भैया, वही तो मैं आपसे कह रहा हूं मनोज भाई कि यही तो स्वस्थ लोकतंत्र है पार्टी में, कांग्रेस पार्टी के अंदर।
हाँ।
अब जो भाजपा के लोग अब आज क्या कहेंगे? मैं भी आ, हमारे गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी की बाइट सुन रहा था, बड़े भाई छोटे भाई की बात कह रहे थे, मुझे बड़ी हंसी आती है, भूल जाते हैं ये लोग।
हम्म।
2013 में क्या नरेंद्र मोदी आडवाणी के बड़े भाई थे?
हम्म।
जिस तरह से आडवाणी की छीछा लेदर करके उनको कहते हैं ना साइड किया गया था, घर में घुसे, कहते हैं घर में एकदम बैठने के लिए मजबूर कर, और जो बेचारे आज भी नहीं, पता तक नहीं किसी को कि आडवाणी जी के क्या हाल है। तो भैया कौन बड़ा था कौन छोटा था, ये आप क्या होता है।
अब वो आपने सुना नहीं, हालांकि उन्होंने जी जी।
और थोड़ी सी, और मेरा मेरा निवेदन है भाजपा से, थोड़ी अपने यहाँ की तैयारी कर लें। उमा भारती जी की तैयारी बड़ी जबरदस्त है, बड़ी जबरदस्त है।
नहीं नहीं, वो आगे आगे भी नरोत्तम मिश्रा जी ये बोल रहे थे कि कमलनाथ जी की चक्की ऐसी है कि पता ही नहीं चलता कौन कहाँ पिस जाता, वो सुनने सुना नहीं पाए।
वैसे देखिए कमलनाथ जी की बिल्कुल, और उस चक्की में पिसने वाले भाजपा के लोग ही होते हैं सबसे ज़्यादा। 2018 में पिसे थे, 2023 में ही पिसेंगे, मैं दावे से कहता हूं।
जी।
और जो गुट गुट की बात कर रहे थे कि कौन के, किस गुट का विधायक है, सब एक ही गुट के हैं Madhya Pradesh में, वो है कमलनाथ गुट, एक ही गुट है।
चलिए दुर्गेश जी, कमलनाथ गुट, अब आप बताइए।
देखिए मनोज जी, हमारे कांग्रेस के प्रवक्ता साथी जो बोल रहे थे कि कांग्रेस में लोकतंत्र है, एक स्वस्थ लोकतंत्र है, और उस स्वस्थ लोकतंत्र को साबित करने में इनको 25 साल लग गए। अंठानवे के बाद अब कोई अगर जो गैर कांग्रेसी बनने जा रहा है तो इनको तो शुक्रगुजार होना चाहिए कि कम से कम जो एक परिवार की बंदिशें थी उनसे हटकर कोई बनने जा रहा है। क्या जो बनने जा रहा है वो पपेट नहीं रहेगा क्या? क्योंकि हमने तो इस देश के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के भी हाल देखे थे कि कैसे rahul gandhi जी वो बिल फाड़ कर उनके ऊपर फेंक देते हैं। हमारे कांग्रेस के साथी बड़ी ही बातें कर रहे थे, पर आज के विषय पे वो मुझे लगता है कि कहीं तटस्थ नहीं हो पाए। उनको दीदी उमा भारती दिखने लग गई, हमारे मंत्री जी दिखने, गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी दिखने लग गए और भारतीय जनता पार्टी का ही चेहरा उनके इर्द गिर्द रहा। मुझे लगता है कि शायद वो इस विषय से बचना चाह रहे हों, पर digvijay singh जी, जिनको Madhya Pradesh में बंटाधार के नाम से भी जाना जाता है, आज केंद्र ने भी उनको साबित कर दिया कि वो निश्चित रूप से बंटाधार हैं। कैसे वो अपने लोगों के साथ, कल तक तो हम मीडिया में ये चर्चा कर रहे थे कि ये समर्थक रहेगा उनके साथ, ये उनको समर्थन में जा रहा है, 10-12 विधायकों का भी नाम घोषित हो गया था, पर आज जिस तरह से घटनाक्रम घटा, तो
तो आपको आपको क्या लग रहा है कि क्या डर गई कांग्रेस की वो आ जाएंगे तो फिर बंटाधार हो जाएंगे ऐसा?
देखिए निश्चित रूप से, वरना वरना तो जिस तरह से तैयारी शुरू हो गई थी, सब बातें हो गई थी, पर इस पूरी एपिसोड में कमलनाथ जी का दिल्ली जाना और उसके बाद उनका नाम हट, नहीं नहीं एक, एक सेकंड, एक सेकंड मनोज जी, एक सेकंड सिर्फ, इनका दिल्ली कमलनाथ जी का दाना जाना और माननीय नरोत्तम मिश्रा जी ने इंगित भी कर दिया उस ओर कि कमलनाथ जी की चक्की बहुत बारीक पीसती है, तो उसमें digvijay singh जी पिसे हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म। लेकिन सर ये ये जो बंटाधार वाला आप जी जो आप जी। हाँ। नहीं, लेकिन सर ये जो बंटाधार आप बार बार कहते हैं ना, ये 2003 का मामला, और 2003 में जो युवा वोटर्स रहा होगा वो अब वोट कर रहा है, और उसे नहीं पता है कि उस समय क्या रहा करते थे, क्योंकि वो तो आपके शासन में पैदा हुआ, आपके समय ही सामने आया है। तो अब वो आपकी जो चक्की पिस रही जिस तरह आप कह रहे हैं, वो नहीं समझ रहा है कि ये बंटाधार होंगे, कुछ और तो नहीं है इसके पीछे।
मनोज जी, आप जब युवा, बहुत ज़्यादा युवा थे, तब जो आप जिस तरह से डिबेट्स करते थे, आज उसमें और आप उसमें आप उसमें और महारत हासिल कर ली।
जी।
आप धीरे से, पर नेचर आदमी वो नहीं बदल पाता है। तो 2003 में जब उनका जो आईक्यू था कि कैसे प्रदेश को बंटादार किया जाए, उनका आईक्यू तो वही है कि कैसे बंटादार किया जाए।
हम्म।
और मैं तो निश्चित रूप से एक एक बात जो हमेशा हम कहते हैं कि जब दिग्विजय सिंह जी लोकसभा का चुनाव लड़े थे तो पूरी देश की जनता का जन जन भावनाओं का सम्मान भोपाल की जनता ने किया था।
जी जी।
साढ़े तीन लाख वोटों से ज़्यादा उनको हराकर घर बिठाया था। और आज भी देखिए उन्होंने वहाँ पे भी एक फिर करारी शिकस्त पाई है वहाँ पे। तो मुझे लग रहा है कि उनकी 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 कहीं दाल गल नहीं रही है, मुझे लगता है ऐसा।
जी, चलिए अवनीश जी समझा देंगे। अवनीश जी।
देखिए, मैं मनोज जी स्पष्ट कर दूं कि digvijay singh जी एक वो राजनेता हैं, जैसे हम ये मानते हैं कि digvijay singh जी एक वो राजनेता हैं कि जिनसे बहुत कुछ सीखा जा सकता है।
हम्म।
भाजपा भी उनसे सीखती है, लेकिन भाजपा उस उनकी बुराई करने का सिर्फ ढोंग करती, नाटक करते ही है। भाजपा के ना जाने कितने भतेरे नेता जब मुख्यमंत्री थे digvijay singh जी, उनसे चुपचाप जाके मिलते थे।
हम्म।
मुझे कहने में कोई अफसोस नहीं कि उनसे उपकृत है कितने सारे नेता, कितने सारे। और ये digvijay singh जी की बुराई करते हैं, लेकिन असलियत में ये सब digvijay singh जी के कहीं ना कहीं उपकृत किए हुए हैं। मुझे आश्चर्य होता है भैया, ये हमारी हमारी पार्टी का चुनाव है, आप काहे इतना सीरियस हो रहे हो? आप ध्यान दीजिए ना, आप मनमोहन सिंह को पपेट कह रहे हो। अरे भैया भूल गए, ये वही मनमोहन सिंह है कि जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एक सौ एक सौ अड़तीस डॉलर प्रति बैरल क्रूड ऑयल था, तो अभी इन्हीं मनमोहन सिंह ने अड़सठ रुपए का पेट्रोल दिया आपको। और जब अभी 28 डॉलर प्रति बैरल क्रूड ऑयल हो गया तो आप सौ सौ एक सौ पच्चीस देते रहे।
जी।
तो शर्मा नहीं चाहिए आप मनमोहन सिंह के ऊपर। अगर आप उनके समय में क्या विकास दर थी, क्या बेस था, आप देखें रोजगार की क्या स्थिति थी।
नहीं, विकास दर की तो वो कह रहे हैं बढ़ गई है।
खान साहब विकास दर इसलिए बढ़ गई ना मनोज जी कि उदाहरण देता हूं कि जो दुकानदार 2015 में व्यापार करता था 10 लाख का, तीन साल में आपने उसका व्यापार किल कर दिया, ठीक है, तो अब उसका व्यापार जो जीरो पे आ गया, अब एक लाख दो लाख का हो रहा है, तो वो ग्रोथ दिख रही है भैया सौ परसेंट ग्रोथ है।
हम्म।
फिर तो ऐसा बेस जो होता है ना, ऐसी ग्रोथ जो होती है वो वो सिर्फ क्या भ्रमित करने के लिए है।
सर वो वो, वो रहने digvijay singh जी की ग्रोथ क्यों कम कर दी सर?
मैं मैं बिल्कुल देखिए, digvijay singh जी का कोई विरोध नहीं है, और मैं खुद अगर मैं कहूं कि मैं digvijay singh जी को कहीं ना कहीं ये ये अपन कह सकते हैं कि जो digvijay singh जी ने जो कहा ना कि मल्लिकार्जुन खड़गे एक दलित चेहरा है, वो कांग्रेस पार्टी आप देखें कुछ भी नतीजा हो, हम भले ही पंजाब हारे, लेकिन हमने चन्नी जी को दलित हमने मुख्यमंत्री बनाया। भाजपा में हिम्मत है ये हटाए जेपी नड्डा को, इन्होंने इन्होंने तो जेपी नड्डा को एक्सटेंशन दे दिया है। और जे अगर हिम्मत है चुनाव कराएं, ठीक है, 20 साल बाद 25 साल जब भी हो, लेकिन चुनाव तो हो रहे हैं ना। आपके यहाँ कब हुए थे भैया चुनाव? आपके यहाँ तो आरएसएस के कार्यालय से बंद करा जाता है।
जी जी
और जहां तक दिग्विजय सिंह की बात है मनोज जी, मैं खुद व्यक्तिगत तौर पर उनको एक आद, अपना आदर्श मानता हूं राज, राजनीतिक मामले। दिग्विजय सिंह जी से बहुत कुछ सीखने, उन जैसा सनातनी हिंदू सदियों में पैदा होता है दिग्विजय सिंह जैसा।
सर तो इतना अच्छा व्यक्ति थे सर, आ जाते तो आप देखिए ना 2023 24 सब आसान हो जाता।
हाँ हाँ, मैं देखिए देखिए देखिए, हर व्यक्ति की हर तरह की जिम्मेदारियां होती हैं। आप देखेंगे आज जैसे जो भारत जोड़ो यात्रा चल रही, उसके दिग्विजय सिंह राष्ट्रीय प्रभारी हैं और कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह जी ने उसमें भी अपने अनुभव शायद राहुल जी से साझा किया, क्योंकि दिग्विजय सिंह जी भी साढ़े तीन हजार किलोमीटर पैदल चले थे नर्मदा मैया की परिक्रमा, और ये भी लगभग उसके आसपास ही है।
हम्म हम्म जी जी उन्हीं की कृपा बरस।
तो अगर उनको एक इतनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है, वो क्या पता आगे उनको कौन सी जिम्मेदारी मिल जाए।
चलिए दुर्गेश जी, दुर्गेश जी मल्लिकार्जुन साहब रहेंगे राष्ट्रीय अध्यक्ष और वो भारत जोड़कर कांग्रेस को जोड़ने का काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पैदल यात्रा भी कर रहे हैं और एक तरफ मल्लिकार्जुन साहब अपना काम करेंगे, तो पूरी पार्टी इस समय देखिए मैदान में है। दिग्विजय सिंह को आप ऐसा मत सोचिए कि अध्यक्ष नहीं बने तो आपकी मुश्किल नहीं बढ़ाएंगे, मुश्किल बढ़ाने के लिए तैयार हो रहे हैं।
देखिए मनोज जी, कांग्रेस के प्रवक्ता साथी ने बताया, मतलब बहुत बार इस बात की तरफ इंगित किया कि दिग्विजय सिंह से जी से बहुत कुछ सीखा जा सकता है।
जी।
तो निश्चित रूप से उनसे सीखा जा सकता है कि कैसे आतंकवादियों को जी कहा जाता है, कैसे
मत जाइए सर, मत जाइए
ये देखिए, ये
कैसे
सर, उस, उस नहीं
ये व्यक्तिगत
कैसे नहीं, ये ये
सर, उस लाइन पे मत
नहीं,
ये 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 जिस तरफ ये मनोज जी,
जाइए सर, बहुत अच्छी बहस, बहुत, बहुत सर
फिर तो
मनोज जी,
बहुत अच्छी बहस हो रही, मैं यहीं यहीं रोक,
मनोज जी इस तरह की शब्दावली
मनोज जी जिस तरफ ये बात कर रहे हैं,
नहीं
नहीं नहीं नहीं
ये मैं
पॉलिटिकल बहस कर लीजिए जी
मनोज जी, मनोज जी
पॉलिटिकली बात कर रहा हूं, मैं तो पॉलिटिकली बात कर रहा हूं।
जी। अब
इनके फिर मुझे बताएं,
और हम तो
अवनीश
इनके प्रधानमंत्री बिरयानी खाने जाते हैं, इनके इनके नहीं नहीं सर,
खुद बोल रहे हैं कि कैसे सीखा जाता है, कैसे सीखा जाता है। रही देखिए, मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया अवनीश भाई,
अवनीश जी,
आप आप गलत बात कर रहे हैं
मैंने बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया आपको,
अवनीश जी,
दुर्गेश भाई, आप गलत
मैंने
अब वो
बात कर रहे हैं।
गंभीरता से
दिख, आ, आप
दुर्गेश
आपको सुना।
समझिए, आप
भाई मेरा निवेदन है, आप कृपया व्यक्तिगत टिप्पणी ना करें।
नहीं,
नहीं
दुर्गेश भाई मैं
व्यक्तिगत व्यक्तिगत
नहीं एक एक
बिल्कुल आपको डिस्टर्ब नहीं कर, नहीं आप अगर आप ये आतंकवाद वाली बात करेंगे दुर्गेश भाई नहीं है, लेकिन अगर आप ऐसी झूठी बात करेंगे फिर तो फिर तो मैं कह रहा हूं भोपाल की सांसद पर आतंकवाद का आरोप है, उसका आप मुझे बता, आतंकवाद का आरोप है भोपाल की सांसद पर।
कैसे टिप्पणी कर रहा हूं मैं तो आप आज विषय विषय आज विषय ही दिग्विजय सिंह पर है, तो कैसे व्यक्तिगत टिप्पणी हो जाएगी ये? मैं कोई झूठी बात नहीं कर रहा हूं। क्या जाकिर नाइक को जाकिर नाइक को जाकिर नाइक को क्या वो वो शांति का दूत बताते हैं नहीं बताते हैं? आप बताइए, आप बताइए।
खुद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि मैं मन से माफ नहीं कर पाऊंगा, उनका इस्तीफा क्यों नहीं लिया आपने?
मुझे लगता है कि आप विचलित हो रहे हैं, विचलित हो रहे हैं, विचलित हो रहे हैं आप।
आप मुझे बताएं दुर्गेश भाई, दुर्गेश भाई, दुर्गेश भाई, दुर्गेश
आराम से, आराम से डिबेट ऐसे नहीं की जाती है, डिबेट ऐसे नहीं
चलिए चलिए
भाई,
की जाती है,
लौटिए
दुर्गेश भाई, देखिए मैं भी
डिबेट
लौटिए सर, बहुत अच्छी चर्चा चल रही है, आप दोनों बहुत समझदार जी।
जानता हूं डिबेट कैसे की जाती है, लेकिन मनोज जी भी आपको कह रहे हैं कि डिबेट ऐसे नहीं की जाती जैसे आप कर रहे हो।
नहीं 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 ठीक ठीक नहीं, आ,
नहीं नहीं मनोज जी नहीं कह
मेरा निवेदन
आप आ, आ, आ,
रहे हैं।
है मनोज,
सुनिए ना दुर्गेश जी, आप अपनी बात रखिए।
देखिए मनोज जी, मैं वही बात बता रहा हूं, ये बार बार एक बात, बात
नहीं वो हम समझ रहे हैं कि यदि वो बनते तो आप क्या करते, वो समझ रहा हूं मैं जी।
नहीं अभी
आ, ये आपकी तैयारियां थी, यदि वो बन जाते ना अवनीश जी, आप ये भी समझिएगा थोड़ा सा कि यदि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते तो मुझे लग रहा है कल रात से ये लोग
देखिए, देखिए, दे, देखिए
अगर वो बन
तैयारी
मन, मनोज मनोज जी,
जाते ना तो मैं
जी।
कोई भी बन जाता, कोई भी, देखिए
गारंटी दे रहा हूं मोहन भागवत ने नमाज पढ़ ली होती अभी तक
चलिए
फिर फिर आप फिर
जाकर।
चलिए नहीं अब नहीं आ, मैंने मैंने रोक दिया,
फिर आप कर रहे हो, फिर आप बात अलग। मैं मैं बताऊं क्या आपको,
हाँ
मैं मैंने रोक दिया, हाँ जी चलिए रखिए जी।
मैं आपको बताऊं क्या?
क्या कमलनाथ जी नहीं चाह रहे थे क्या दुर्गेश जी?
देखिए निश्चित रूप से कमलनाथ जी ही नहीं चाह रहे थे उस चीज को, और दिग्विजय सिंह जी को तो उन्होंने स्पष्ट अब आपने जब आज की मीडिया ब्रीफिंग अगर देखी होगी तो उन्होंने पहले ही बधाई दे दी उनको मल्लिकार्जुन जी को। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये सब चीजें।
हाँ। अच्छा चलिए सुन लीजिए। अब आप अब अवनीश जी आप भी देखिए देखिए क्या कह रहे थे। दिग्विजय सिंह से आठ बजे आखिर क्या बात हुई है कमलनाथ जी की, सुनिएगा। कमलनाथ जी ने क्या कहा वो सुन लीजिए, बहुत छोटा सा एक बयान, सुनिएगा कमलनाथ जी कमलनाथ जी।
उन्होंने कहा क्योंकि खड़गे जी भर रहे हैं तब वो वरिष्ठ हैं, राज्यसभा में प्रतिपक्ष के नेता हैं, तो इसलिए मैं नहीं भरूंगा। उन्होंने कहा क्योंकि खड़गे जी भर रहे हैं तब वो वरिष्ठ हैं, राज्यसभा में प्रतिपक्ष के नेता हैं, तो इसलिए मैं नहीं भरूंगा।
अब अब बीजेपी का थोड़ा सा पक्ष भी सुनिएगा। भूपेंद्र सिंह क्या कह रहे थे, जैसे ये बात सामने आई तो वो कह रहे थे कि दिग्विजय सिंह बहुत कलाकार आदमी, मैं नहीं कह रहा हूं, ये वो कह रहे थे, सुनिएगा वो क्या कह रहे हैं, थोड़ा सा ये सुन लीजिए, फिर मैं इस चर्चा को आगे बढ़ाता हूँ। भूपेंद्र नाम को लेकर पहले ये कहा जा रहा था कि वो अध्यक्ष बन सकते हैं, अब कह रहे हैं कि वो अपना नामांकन वापस लेने की तैयारी में भरेंगे ही नहीं नामांकन, मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे अब ऐसी, तो आखिर क्या देख रही भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस को?
देखिए, digvijay singh जी तो महफिल लूटने की कोशिश करते हैं और खबरों में बने रहना भी है। ये हम लोग पहले से जानते थे कि कांग्रेस sonia gandhi को जिस तरह का रबर स्टंप चाहिए है, वो digvijay singh को वैसा रबर स्टंप नहीं मानते। और दूसरा, कमलनाथ जी भी कभी नहीं ये चाहते कि digvijay singh अध्यक्ष बने। तो ये जो है कांग्रेस में सब चुनाव की नौटंकी है। पूरा गांधी परिवार को पार्टी चलाना है। पहले ashok gehlot का गहलोत का नाम चला, फिर उनने विद्रोह किया, फिर digvijay singh ने खुद ने नाम चला दिया है, जो भी हुआ। फिर अंत में जाके जो होना था वो जो संभावना थी, फिर मल।
चलिए अंत में जाकर वो कह रहे हैं मल्लिकार्जुन का नाम आ गया क्योंकि रबर स्टम्प। जी अवनीश जी, अवनीश जी दोनों बातें सुनी होगी आपने। उन्होंने कहा कि आठ बजे सुबह मेरी बात हुई, क्योंकि मैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में था, कमलनाथ जी ने कहा, तो आठ बजे ऐसी कौन सी बात हो गई?
जी सर, ये देखिए मैं
एक तो वो उन्होंने बता दिया, उन्होंने कहा कि मैं अपना फॉर्म वापस ले रहा हूँ क्योंकि मल्लिकार्जुन साहब, ये दिग्विजय सिंह जी ने भी कहा है, लेकिन कुछ और तो नहीं थी रणनीति। Madhya Pradesh में तो जरूरत नहीं थी कमलनाथ जी को कि दिग्विजय सिंह जी नहीं रहेंगे तो फिर पैदल यात्रा भी करना है।
देखिए मैं शिवराज सरकार का अगर सबसे किसी को शालीन मंत्री मानता हूं तो भूपेंद्र सिंह जी को मानता हूँ।
जी।
वो बात शालीनता से करते हैं, लेकिन मुझे लगता है भूपेंद्र सिंह जी की बात में शालीनता अधिक है, लेकिन जानकारी का अभाव है और ये कहीं ना कहीं विपक्षी दल का होने के नाते इस तरह की बात वो कर रहे हैं।
हम्म।
लेकिन मैं स्पष्ट कर दूं कि देखिए ये पूरा निर्णय होता है पार्टी संगठन से, और जब हुआ कि देखिए मल्लिकार्जुन खड़गे की प्रायोरिटी सबसे पहले रही होगी, लेकिन जब खड़गे साहब ने जो digvijay singh जी ने भी कहा कि उन्होंने मना कर दी, लेकिन फिर लगा जबकि जैसे आज rahul gandhi जी की यात्रा कर्नाटका में प्रवेश की, देखिए यहाँ आप जब कमलनाथ जी भी कहते हैं कि हमारा मुकाबला शिवराज सरकार से नहीं है, हमारा मुकाबला भाजपा के संगठन से है।
हम्म।
कमलनाथ जी ने कभी नहीं नकारा, ना हम नकारते हैं, हम ये आज की तारीख में स्वीकार करते हैं कि भाजपा का संगठन हमसे बड़ा है। तो हमें मनोज जी, हमें कदम कदम पर एक नई स्ट्रेटजी बनानी पड़ती है, कदम, क्योंकि हमको मालूम है कि 2023 कितना महत्वपूर्ण है, 2024 कितना महत्वपूर्ण है।
मतलब भाजपा के संगठन से यदि संगठन के मुखिया, राष्ट्रीय संगठन के मुखिया दिग्विजय सिंह बनते तो चीजें बिगड़ जाती, ऐसा है?
नहीं, बिगड़ नहीं जाती। देखिए, जब उनने जब देखा कि कर्नाटका में जिस तरह से आप देखें, अभी पिछले दो दिन में डी के शिव कुमार जी का निरंतर ईडी और सीबीआई ने छाप दबिश दी, मतलब ये जैसे ही राहुल जी की ये जो यात्रा थी कर्नाटका में प्रवेश करने वाली थी और ये नाटक शुरू हो गया, जैसा होता है जो डाकिया जो है केंद्र सरकार का ईडी, तो वो तुरंत पहुंच गया।
हम्म। हम्म।
उसको देखते हुए लगा कि अब कर्नाटका में जो है हो सकता है, क्योंकि डी के शिव कुमार जो है वहां का बड़ा चेहरा है और मल्लिकार्जुन खड़गे जी आप समझें वहां के पूर्व कई पदों पर रहे हैं, आठ बार विधायक रहे हैं, पीसीसी चीफ भी रहे हैं, गृह मंत्री भी रहे हैं।
हम्म।
तो देखिए कहीं ना कहीं कई सारे निर्णय, मुझे ऐसा लगता है मनोज जी कि चुनाव को, कर्नाटका के चुनाव भी तीन महीने बाद हैं, तो कहीं ना कहीं अब पच्चीस दिन rahul gandhi जी की यात्रा कर्नाटका में रहने वाली है, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये भी एक कारण रहा होगा जिससे ये विचार हुआ हुआ विमर्श आई होगा, विचार विमर्श हुआ होगा, उसे निर्णय बदला। और आप देखें ना, खुद digvijay singh जी मल्लिकार्जुन खड़गे की खड़गे जी के प्रस्तावक बनते हैं। मुझे आप बताएं, क्या ऐसा हुआ कि नरेंद्र मोदी जी की ताजपोशी के टाइम ऐसा हुआ क्या कि आडवाणी जी आए, उनने खुद नरेंद्र मोदी जी को माला पे नहीं हुआ ना?
सर, सर ये नहीं, अमित शाह बन जाएंगे।
तो देखिए साहब, ये यहाँ पर अलग विषय है, आप कृपया करके उसको अगर इस ढंग से देखेंगे मनोज जी तो मैं इसमें क्षमा चाहूंगा, ये जानकारी गलत है।
दुर्गेश जी, दुर्गेश जी, लेकिन ये बताइए दिग्विजय सिंह जी से आप लोग को डर इतना क्यों लगता है?
डरते हैं, ये बात सही है। <laughs>
देखिए, कहीं कोई डर नहीं है मनोज जी, और ये मेरे मित्र जो कांग्रेस के बैठे हैं ये इधर उधर की बातें कर रहे हैं, पर उस विषय पे ही नहीं आ पा रहे हैं जिस विषय पे आज डिबेट रखी है।
जी। हम्म, नहीं वो कर्नाटक गए ना तो खड़गे वहीं के।
देखिए, ये चुनाव ये चुनाव से पहले क्या होता है कि वक्त बदलाव की बात करते हैं।
जी।
जब इनकी सरकारें बन जाती हैं तो उसका प्रदेश ने देखा, देश ने देखा कि Madhya Pradesh में कमलनाथ जी और digvijay singh जी की नहीं बनी, राजस्थान में ashok gehlot और सचिन पायलट की नहीं बनी, छत्तीसगढ़ में सिंहदेव जी और इनकी अपनी भूपेश बघेल जी की नहीं बनी।
हम्म।
तो यहाँ इनके अंदरूनी ही इतनी लड़ाइयाँ हैं।
ठीक।
यही कारण है जो आज आप जिस चीज़ को लेकर डिबेट हम कर रहे हैं, कमलनाथ जी कभी नहीं चाहेंगे कि वो digvijay singh जी वहाँ पे एडजस्ट हो जाएं, क्योंकि और और प्लस जो अभी आपने जो बाइट्स दिखाई उसमें माननीय भूपेंद्र जी स्पष्ट कह रहे हैं कि वो उस टाइप के रबड़ स्टाम्प नहीं हो सकते थे जिस तरह से सोनिया जी को चाहिए थे।
हम्म।
तो ये तो तय मानिए कि, और माननीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जी ने भी स्पष्ट किया, जो भी दरबारी होगा एक रबड़ स्टैम्प की तरह होगा और वो रबड़ स्टैम्प की तरह काम करेगा। और हम तो हम तो जनसेवा का संकल्प लेके मैदान में हैं, हम हम, हम फिर भी
मतलब ये आप भी मानते हैं कि दिग्विजय सिंह रबर स्टंप नहीं हो सकते?
निश्चित ही digvijay singh जी उस टाइप के रबड़ स्टाम्प नहीं हो सकते थे जिस तरह से कांग्रेस चाहती है, जिस तरह से उनकी आला कमान चाहती है।
जी जी जी। अवनीश जी, अवनीश जी,
तो वो स्पष्ट आज इस बात से भी ये चीजें हो गई कि वो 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 क्या चाहते हैं। और रही बात, कितनी ही बातें कर लें, ये वो जो भी इनका अध्यक्ष होगा, जैसा कल माननीय वी डी शर्मा जी ने स्पष्ट कर दिया था कि ही will be, अगर दरबार ही उनका कोई भी होगा वही अध्यक्ष के रूप में आएगा।
कल कल रात को हालांकि एक बड़े नेता ने अवनीश जी ये कह दिया था, मतलब देखिए आप बात चल रही थी तो उन्होंने आ, कहा था हमसे, नाम तो हम नहीं लेंगे, उन्होंने कहा था कि रात अभी बाकी है, और हमने भी जब हमारा प्रोग्राम हम कर रहे थे तो ये समझ आ रहा था कि शायद ये सब दिख रहा है, लेकिन सुबह होते होते तस्वीर बदल जाएगी। तो बहुत सारे लोग समझ रहे थे अवनीश जी, और ये दुर्गेश जी जो कह रहे हैं उस बात का भी जवाब दीजिए।
देखिए, मैं एक रबड़ स्टैम्प की जो बात करें, अगर मल्लिकार्जुन खड़गे को अगर भाजपा रबड़ स्टैम्प समझती तो मुझे लगता है इसकी भूल है।
जी।
ये वही मल्लिकार्जुन खड़गे हैं कि पिछली लोकसभा में सिर्फ हमारे छियालीस सांसद थे और ये नेता प्रतिपक्ष थे, हमारी मतलब पार्टी के विधायक सांसद दल के नेता थे लोकसभा में, और इनको कई बार लोकसभा से सस्पेंड किया गया क्योंकि इतनी उग्रता से, इतनी मुखरता से इन्होंने मोदी सरकार की गलत नीतियों का विरोध किया, चाहे वो लैंड एक्विजिशन बिल हो, चाहे वो बीमा बिल हो।
हम्म हम्म।
तो इसके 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 कारण से इसके अगर आप अगर आप मल्लिका अगर आप मल्लिकार्जुन खड़गे को अगर रबर स्टैम्प मानते हो दुर्गेश भाई तो मानते रहो, हम हमें बड़ी हमें बड़ी खुशी होगी कि आप आप इसी खुशी फहमी में रहो तो अच्छी बात है।
अरे हम तो चाहते हैं, हम तो मध्य प्रदेश में भी चाहते हैं आप अपनी लड़ाइयों से बाहर निकलकर जनता की लड़ाई लड़ें। आप जनता की लड़ाई नहीं लड़ते हैं, आप आप कहीं पे कहीं पे भी ये आप गलत बयानबाजी करते हो। कांग्रेस कहीं सिर्फ अपनी लड़ाई लड़ती है, कांग्रेस किसी और की लड़ाई, जनता की लड़ाई कभी नहीं लड़ी कांग्रेस ने।
लेकिन मैं बता रहा हूं, अगर ये भाजपा मानती तो भूल है।
आप सिर्फ अपनी लड़ाई लड़ते हो और अपनी लड़ाई को लेके आगे बढ़ते हो।
भाजपा इसलिए खुश है कि दिग्विजय सिंह नहीं बने, खुश है क्योंकि दिग्विजय सिंह से डरते हैं, पूरा आरएसएस डरता है।
ये पूरे ही आप देख लीजिए, चाहे राजस्थान को उठा लीजिए, छत्तीसगढ़ को उठा लीजिए, आप मध्य प्रदेश को उठा लीजिए, सभी प्रदेशों में आपकी लड़ाई चल रही है।
और ये दरबारी की बात जो कर रहे हैं बीडी शर्मा जी, बीडी शर्मा जी कहाँ के दरबारी हैं मुझे बताएं, कहाँ कहाँ दरबारी में कहाँ दरबार में हाजिरी लगाते रहे बीडी शर्मा, स्पष्ट करें।
विपक्ष तो विपक्ष तो सिर्फ अपनी लड़ाई लड़ने में, जनता की लड़का जन, जनता की लड़ाई। अरे वीडी शर्मा जी उस दल के नेता हैं जो जो पूरे विश्व का सबसे बड़ा दल है, उसके मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष हैं और उस उनका डर आपके अंदर पूरी तरह से समाया रहता है।
ये इस तरह की इस तरह की शब्दावली दिग्विजय सिंह जैसे नेता को के लिए उपयोग करना एक शर्मनाक बात है और ये कहीं ना कहीं भाजपा का चाल चरित्र और चेहरा बताता है।
आया गया है। कमलनाथ जी भी जब बात करेंगे, दिग्विजय सिंह
भैया बोलिए।
जी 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 अवनीश जी एक, एक सवाल का जवाब मेरा दे दीजिए।
दिग्विजय सिंह जी बात करेंगे तो उनकी बात करेंगे।
दिग्विजय सिंह और कमलनाथ जी एक साथ के व्यक्ति है, यदि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं, बन जाते तो जाहिर सी बात है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष वो होते, पीसीसी चीफ कमलनाथ होते, ये कैसे सहन हो पाता?
देखिए, कमलनाथ जी को तो कितनी बार कहा गया कि आप राष्ट्रीय अध्यक्ष बनिए, लेकिन नहीं बना।
हाँ, वो नहीं बने, आज भी उन्होंने कहा, आज भी उन्होंने कहा, हाँ, लेकिन बनने भी नहीं दिया ऐसा।
उन्होंने मना कर दिया कि नहीं मुझे नहीं बनना है, क्योंकि कहीं ना कहीं क्यों कहीं ना कहीं कम, नहीं देखिए, कमलनाथ जी का एक बेदाग कैरियर रहा है और आप समझ लें जो व्यक्ति नौ बार सांसद रहा हो, चालीस साल का कैरियर हो, उस कैरियर पर दाग खुद उनके ही परिवार के ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दाग लगाया है। तो कमलनाथ जी ने, मैं कहूंगा, इसको एक प्रण के तौर पर लिया है कि 2000 सबसे पहले मैं 2023 की लड़ाई लड़ूंगा,
मेरा जवाब जरूर ले लीजिएगा इसमें।
जरूर।
सबसे पहले मैं 2023 की लड़ाई लड़ूंगा, उसके बाद उन्हें स्पष्ट किया है।
अरे देखो अवनीश
देखिए
चलिए
भाई, इस चीज को मानना चाहिए।
दुर्गेश भाई, इस तरह से कैसे, दुर्गेश भाई आप
आप चलिए बोल दीजिए, चलो मैं भी मैं भी आपको ही सुन।
कल कल समय नहीं सर, जल्दी नहीं नहीं अवनीश जी आप अपनी बात पूरी कर दीजिए, दस सेकंड।
नहीं, आप बोलिए दुर्गेश भाई। देखिए, तो मैं वही कह रहा हूँ, कमलनाथ जी ने एक स्पष्ट तौर पे एक प्रण लिया है कि 2023 जब तक मैं नहीं लड़ूंगा, मैं नहीं विजय होऊंगा, जब तक मैं पार्टी को दोबारा सत्ता में नहीं लाऊंगा, मैं कहीं नहीं जाऊंगा।
ठीक है सर, ठीक है जी,
देखिए मनोज जी,
कमलनाथ जी का निर्णय है।
चलिए चलिए बोलिए, समय समय खत्म हो रहा है।
देख देखिए मनोज जी, ये ये जिस तरह से बेदाग छवि की बात कर रहे हैं, तो कमलनाथ जी निश्चित रूप से अगर उनके अनुभव को कहीं पे ठेस पहुंची तो वो मध्य प्रदेश में एक उद्योगपति मुख्यमंत्री रहते हुए एक भी उद्योग नहीं दे पाए।
ये कृपया करके सुनिए, उद्योगपति की बात मत करिए आप।
और सुनिए, और और जो दाग लगे,
ये ये
चलिए सर, बहुत बहुत
सबसे विफल सबसे
ये ये ये
धन्यवाद दोनों मेहमानों का,
विफल
कौन सी बात है?
दोनों
मध्य प्रदेश के सबसे
आपके
मेहमानों का बहुत धन्यवाद।
विफल राजनेताओं में से वो रहे,
आपके नेता मंत्री
दुर्गेश
सबसे
कारण डैम
जी।
ज़्यादा
जी अवनीश जी,
बनाते हैं,
सबसे
आप दोनों मेहमानों का
आपके
ज़्यादा विफल
धन्यवाद, आप दोनों
मंत्री कारण बनाते
राजनेताओं में से वो रहे।
मेहमानों का धन्यवाद। बात कमलनाथ की नहीं हो रही, बात दिग्विजय सिंह जी की हो रही, लेकिन दिग्विजय सिंह का चलता कि क्या राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे, पर हम कह रहे थे कि रात अभी बाकी है और रात भी निकल गई और अब दिन भी निकल गया और स्थितियां साफ हो गई कि मल्लिकार्जुन खड़गे राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकते हैं। शशि थरूर मैदान में है, त्रिपाठी साहब मैदान में है, होगा क्या ये समझ आएगा, पर दिग्विजय सिंह का नहीं बनना आखिर क्या कहता है? क्या मध्य प्रदेश में भी इसकी हलचल बाद में कुछ और दिखाई देगी? नजर इस पर रहेगी और यदि ऐसा होता है तो फिर बहस गर्म बनी रहेगी। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए बंसल न्यूज़। नमस्कार।